हेलो फ्रेंड, मैं हूँ प्रीति और स्वागत करती हूँ आपका preetikitchen में। आज हम बनाएँगे हरे प्याज के पकौड़े, जो कि बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में और ख़ासकर ये सर्दी के मौसम में बहुत ज़्यादा मिलता है। तो ये वीडियो मैंने बहुत पहले से बना के रखा था, लेकिन अपलोड नहीं कर पा रही थी, तो मैंने सोचा कि अब इसे अपलोड कर देती हूँ। तो मैंने यहाँ पे एक कप बेसन ले लिया है और उसमें हम थोड़ा सा अजवाइन क्रश करके डाल देंगे। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे एक चौथाई हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर हमें बिल्कुल थोड़ा सा इस्तेमाल करना है, वरना हमारे पकौड़े लाल लाल होने लगते हैं फ्राई करने के बाद। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, तो नमक हमने आधी छोटी चम्मच नमक डाला है इसमें। और उसके बाद हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के और इसका एक बैटर तैयार करेंगे। तो आप ध्यान रखिए, पहले हमें प्याज के साथ बेसन को नहीं मिक्स करना है, पहले हम बेसन को अच्छे से फेंट लेंगे। जैसे कढ़ी में पकौड़े बन डालते हैं ना बना के, सेम उसी तरह से। तो इसमें हम थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसे हाथों से बहुत ही अच्छे से इसे हम मिक्स कर लेंगे, एक घोल तैयार कर लेंगे। और घोल बिल्कुल भी गाढ़ा या पतला नहीं होना चाहिए। तो इसी तरह से हम इसे हाथों से ही लगातार फेंटते रहेंगे कि जब तक ये बैटर हल्का ना हो जाए तब तक इसे हमें फेंटना है। तो हमने इसे लगातार पाँच मिनट तक फेंट लिया है, बैटर बिल्कुल हल्का हो गया है। अब इसमें हम हरा प्याज डाल देंगे, दो कप के करीब प्याज है।
उसके बाद हम इसमें डाल देंगे खूब सारा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। दो से तीन हरी मिर्च डाल देंगे बारीक काट के, या तीखा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं।
और क्रश किया हुआ अदरक डाल देंगे हम। अदरक से टेस्ट पकौड़े का दुगना बढ़ जाता है, तो अदरक आप ज़रूर इसमें डालिएगा। और इन सबको हम मिक्स कर लेंगे बेसन के साथ। तो हमें ज़्यादा मिक्स नहीं करना है क्योंकि हमने बेसन को पहले ही फेंट लिया है। तो बस प्याज को हम बेसन के साथ मिक्स कर देंगे और उसके बाद हम पकौड़े फ्राई करेंगे। तो हमने प्याज और बेसन को अच्छे से मिक्स कर लिया है। एक चुटकी हम डाल देंगे इसमें बेकिंग सोडा। तो आपके पास अगर बेकिंग सोडा नहीं है तो उसके बिना भी आप ये पकौड़े बना सकते हैं, लेकिन है तो ज़रूर डालिएगा। पकौड़े फ्राई करने के लिए तेल हमने पहले से गर्म होने के लिए रख दिया था। तो एक एक करके अब हम तेल में पकौड़े को छोड़ते जाएँगे और मीडियम लो फ्लेम पर हम इसे फ्राई करेंगे। तो पकौड़ा अंदर से भी पकेगा और ऊपर से भी क्रिस्पी होगा। तो एक बार में जितना आ सके उतना हमने पकौड़े को तेल में डाल दिया है। और पकौड़ा जब एक तरफ से हल्का गोल्डन ब्राउन हो जाए तो उसके बाद हम पकौड़े को पलट देंगे। अब इसे हम दूसरे तरफ से भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे।
और यकीन मानिए, आप इस तरह से हरा प्याज का पकौड़ा बनाएँगे ना तो पकौड़ा बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। और आप अगर प्याज के साथ बेसन को सान के अगर जो बनाते हैं ना पकौड़ा, उस तरह से आप बनाएँगे ना तो अंदर से ना बेसन बेसन जैसा गांठ जैसा बना रहता है और बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है खाने में। तो आप एक बार इस तरह से प्याज के पकौड़े बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा और आपको और आपके पूरे परिवार को बहुत पसंद आएगा। तो कभी-कभी हम शाम के समय ना कुछ खाने का मन करता है तो आप इस तरह से प्याज के पकौड़े बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। तो देखिए प्याज के पकौड़े दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। अब इसे हम एक प्लेट में बाहर निकाल लेंगे और इसी तरह से हम बाकी के भी पकौड़े फ्राई कर लेंगे और इसके बाद हम चाय के साथ गर्मा-गर्म सर्व करेंगे। तो आपको आज की वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा और वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।